जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने दोस्तों का रोल नंबर कैसे निकाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज यूपी बोर्ड का result आने वाला है। ऐसे में प्रत्येक स्टूडेंट के अंदर ये जिज्ञासा हो रही है कि यार हम अपने दोस्त का भी रोल नंबर निकाल लें, जिससे हम उसका भी परसेंटेज चेक कर पाएँ, प्लस अपने गांव के प्रत्येक स्टूडेंट का रोल नंबर निकाल लें और चेक कर पाएँ कि वो फेल हुआ कि पास हुआ। तो आज की इस वीडियो में बताऊँगा कि क्या आप ऑनलाइन रोल नंबर निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते। पूरा डिटेल में वीडियो बताऊंगा और प्लस एक अलग से ट्रिक भी बताऊंगा जिसकी मदद से आप रोल नंबर निकाल सकते हो हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको गूगल ब्राउज़र पे आ जाना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपको लिखना है U P M S P search, U P M S P search student, ठीक है, इतना आपको लिखना है। अब कई लोग यहीं से ही वीडियो को स्किप करके भाग जाएंगे और अपने से चेक करने लगेंगे और ऐसे स्टूडेंट धोखा खा जाएंगे। इसको सर्च कीजिएगा। देखिए यहाँ पर पहले क्या था दोस्तों कि एक साइट आ जाया करती थी जिसको बोर्ड ने लॉन्च किया था, जिससे आप रोल नंबर चेक कर सकते थे। लेकिन आज के समय में बोर्ड ने उस साइट को हटा दिया है क्योंकि सर्वर बहुत ज़्यादा, वैसे ही लोड बहुत ज़्यादा रहेगा सर्वर में, result वालों का ही बहुत ज़्यादा भीड़ लगा रहेगा, रोल नंबर की तो बात दूर है। इसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे, देखिए अब ये सर्वर एरर बताने लगा है ना, सर्वर एरर बताने लगा। अभी तक ये ओपन हो जाती थी साइट जिससे आप रोल नंबर चेक कर सकते थे, लेकिन ये सर्वर एरर हो गया है। किस वजह से? मेन इसमें वजह यही है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोड हो गया है साइट में, ठीक है ना। तो ऐसे ही सर्वर एरर आ रहा है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी स्थिति में आप अपने दोस्त का result कैसे देख सकते हैं या फिर कह लो अपने दोस्त का रोल नंबर कैसे निकाल सकते हैं। जैसे देखिए मैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पे लिख लेता हूँ, ठीक है ना। जैसे मान लो कि आपका ये रोल नंबर है, ठीक है, ये आपका रोल नंबर है बारह इकतीस छप्पन जीरो एक सौ इक्यानवे आपका रोल नंबर है, मैं ये मान लेता हूँ, ठीक है ना, बाईस सॉरी बाईस इकतीस, ठीक है ना। जैसे ये आपका रोल नंबर है तो आप दोस्तों जब result चेक करेंगे ना तो अपने दोस्त का रोल नंबर कैसे निकालेंगे मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। देखिए जब आप चेक करेंगे ना तो अपना तो आप एक सौ इक्यानवे लास्ट में डाल के चेक कर लेंगे, लेकिन जब आपको दूसरे का चेक करना हो ना तो आपको करना क्या है, एक सौ बानवे डाल देना है, फिर चेक करना है, फिर एक सौ तिरानवे डाल देना है रोल नंबर वाली जगह पे, ठीक है ना। उसके बाद चौरानवे डालना है। अलग-अलग आपके ही क्लास के स्टूडेंट आएंगे, ध्यान देना, ठीक है ना। और ऐसे ही बारी-बारी से आपके क्लास के स्टूडेंट के नाम आते जाएंगे। और देखिएगा अगर आपका नाम यस से है, ठीक है ना, यस से है और आपको यस नाम वाले स्टूडेंट का ही रोल नंबर चेक करना है तो एक सौ इक्यानवे में आप पीछे भी जा सकते हैं, यानी एक बार नब्बे डाल दीजिए, फिर आप एक सौ नवासी डाल दीजिए रोल नंबर में, फिर अट्ठासी डाल दीजिए, है ना। ऐसे ही आप आगे पीछे करके देखेंगे तो जब यस वाली लाइन समाप्त हो जाए, ठीक है ना, आर वाली लाइन चल जाए, जैसे ही आप पीछे चले जाएंगे यानी एक सौ सत्तर डालेंगे तो आर की लाइन आ जाएगी, एक सौ साठ डालेंगे तो यहाँ पे आर के पहले की लाइन आ जाएगी, ठीक है ना। तो ऐसे ही आपको आगे पीछे करके ढूंढना पड़ेगा और ऑथेंटिक तरीका कोई भी नहीं है जिससे आप निकाल पाएँ, ठीक है ना। क्योंकि अभी तक ये तरीका था और ये साइट अब बंद हो गई है, क्योंकि बोर्ड ऑफिस ने इसको बंद कर दिया, क्योंकि वो जानते हैं कि सर्वर में बहुत ज़्यादा लोड हो जाएगा। इसलिए आप नाम से तो रोल नंबर नहीं निकाल सकते, सीधा सा बात है। फालतू की वीडियोज़ के चक्कर में मत पड़िए। ऐसे ही आप आगे पीछे करके अपना रोल नंबर और अपने दोस्तों का result देख सकते हो। उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के पास शेयर करना। मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।